हाय दोस्तों आई TECH में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज का ये वीडियो आपके स्मार्टफोन के कैमरा पर है। अगर आप अपने स्मार्टफोन के कैमरा से फोटो कैप्चर करते हैं और फोटो इतनी अच्छी नहीं आती, सेल्फी कैप्चर करते हैं तो सेल्फी अच्छी नहीं आती, वीडियो रिकॉर्ड करते हैं तो वीडियो क्वालिटी भी काफ़ी ख़राब होती है। साथ साथ में आपके स्मार्टफोन के कैमरा में किसी भी तरह के एडवांस फीचर्स भी नहीं है जिसका यूज़ करके आप कम से कम एक अच्छी फोटो कैप्चर कर पाएँ। तो अगर आप अपने स्मार्टफोन की कैमरा क्वालिटी को बढ़ाना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को एंड तक देखिएगा, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसी ऐप के बारे में बताऊंगा जिसमें इतने सारे फीचर्स है, इतने सारे फीचर्स है कि मैं एक वीडियो में इन सभी फीचर्स को नहीं बता सकता। तो इन सभी फीचर्स का यूज़ करके आप एक अच्छी फोटो भी कैप्चर कर सकते हैं, एक अच्छी सेल्फी भी ले सकते हैं और एक अच्छा वीडियो रिकॉर्ड भी कर सकते हैं। तो अगर आप अपने स्मार्टफोन के कैमरा की क्वालिटी को बढ़ाना चाहते हैं और इन सभी एडवांस फीचर्स को यूज़ करना चाहते हैं तो वीडियो को एंड तक देखेगा। तो चलिए मैं आपका टाइम वेस्ट नहीं करता हूं, फटाफट से हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मेरा नाम इरफान और आप देख रहे हैं आई TECH. तो सबसे पहले आपको एक ऐप इंस्टॉल करनी होगी जिसकी लिंक मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां जाकर डायरेक्ट आप इस ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं। ऐप को इंस्टॉल करने के बाद जैसे आप इस ऐप को ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। इस ऐप की मुझे सबसे अच्छी बात यह लगी कि यहां पर आपको डीएसएलआर जैसा डायल मिल जाता है, जहां पर आप इसे घुमाकर अलग अलग मोड में इमेज भी कैप्चर कर सकते हैं और ये लाइक डीएसएलआर जैसी फीलिंग भी देता है। और अगर हम बात करें यहाँ पर एडवांस फीचर्स की, तो एडवांस फीचर्स के लिए सिंपल आपको तीन डॉट पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके सामने कई सारे फीचर्स आ जाएंगे। अब इन सभी फीचर्स का यूज करके आप एक अच्छी फोटोग्राफी कर सकते हैं, एक अच्छी फोटो कैप्चर कर सकते हैं। समझ लीजिए कि आप अपने स्मार्टफोन के कैमरा का मैन्युअली सेटिंग कर सकते हैं। और इसी तरह से आपको यहाँ पर वीडियो का भी ऑप्शन मिल जाएगा, जहां पर आप auto focus mode, flash mode, exposure और भी कई तरह के आपको यहाँ पर फीचर्स मिल जाते हैं, जिसका यूज करके आप एक अच्छी वीडियोग्राफी कर सकते हैं, यानी कि एक अच्छा वीडियो रिकॉर्ड भी कर सकते हैं। यहाँ पर आपको एक एचडीआर का ऑप्शन मिल जाएगा, जिसकी मदद से अगर आप एचडीआर में कुछ चेंजेस करना चाहते हैं, एक परफेक्ट एचडीआर फोटो कैप्चर करना चाहते हैं, तो आप इन सभी फीचर्स का यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर आपको एक ऑदर का फीचर्स मिल जाएगा, जहाँ पर आप इस ऐप के रिलेटेड कुछ चेंजेस कर सकते हैं, जैसे कि थीम चेंज कर सकते हैं और वीडियो और कैमरा के अंदर भी कुछ चेंजेस कर सकते हैं। तो ये काफ़ी कमाल की ऐप लगी मुझे, काफ़ी सारे फीचर्स हैं, तो आप भी इस ऐप को जरूर से ट्राई कीजिएगा। अगर आप सही से इन सभी फीचर्स का यूज़ करेंगे तो आप एक अच्छी फोटो कैप्चर कर सकते हैं और एक अच्छा वीडियो रिकॉर्ड भी कर सकते हैं। तो आशा करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो काफी पसंद आएगा। पसंद आया तो प्लीज लाइक कीजिएगा और अगर आगे भी आप ऐसे वीडियो देखना चाहते हैं, नई नई चीजों के बारे में जानना चाहते हैं, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपको डेली नए नए वीडियो मिलते रहेंगे। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा दोस्तों। टेक केयर, बाय।